कि अपने पास कोई भी दो नंबर्स होंगे भाई, टू क्या होंगे, टू ए एंड बी क्या होंगे, नंबर्स होंगे। ये क्या होंगे, एक लिस्टेड, एक स्पेशल फॉर्म में लिस्टेड होंगे, are listed in special order, है ना, इन स्पेशल ऑर्डर में होंगे, कोई ना कोई इसका एक ऑर्डर होगा, ठीक है, स्पेशल ऑर्डर में होंगे। एंड क्या होंगे ये भाई, क्लोज होंगे, इन इनक्लोज्ड, इनक्लोज किस में होंगे भाई, इनक्लोज इन पैरेंथेसिस, पैरेंथेसिस फॉर्म में, in parenthesis form and ordered pair, ठीक है। यानी कि हमने जो पीछे जो एग्जाम्पल देखे थे उनमें हमने क्या किया था कि जो भी अपने पास देखिएगा तो ये कैसे होगा, ordered pair A comma B जैसा होगा, ठीक है, ये ए और बी होगा, ठीक है। तो यहाँ से ये पेरेंथेसिस होगा, यानी इसी फॉर्म में हम लिख सकते हैं। आप कभी बोल दो सर आप इसमें नहीं लिख सकते क्या, ये लिख ही नहीं सकते भाई, इसका जो Definition है यानी बेसिक है भाई, इसका Definition इसी फॉर्म में दिया हुआ है, इसलिए हम इसी में लिखेंगे, इसी को हम ऑर्डर्ड पेयर बोलेंगे। और यहाँ पे ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे हम ए और बी ले रहे हैं, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं भाई, यहाँ पे हम क्या ले सकते हैं कि ए बी एंड सी भी ले सकते हैं। तो इनका जो ऑर्डर्ड पेयर होगा, जो ऑर्डर्ड पेयर आएगा वो क्या आएगा भाई, ऑर्डर्ड पेयर क्या आएगा वो अपने पास देखिएगा कि ए बी सी, है ना, ये इस प्रकार से आ सकता है। तो ये क्या होंगे, ये अपने पास देखिएगा कि ये तो अपने पास किसी ना कोई, जब भी हम ज्योमेट्री पढ़ते थे तो उसमें जो पॉइंट का रिप्रेजेंटेशन होता था वो है, इसका मतलब ये तो टू डी में गया और ये किस में चला गया, थ्री डी में चला गया। कुछ आपको याद आ रहा है टेंथ क्लास का, तो वही बात है। अब यहाँ से क्या आता है कि अपने पास यदि देखिएगा कि जो ए ए बी जो भी है यहाँ पे, उसका देखिएगा if in ordered pair AB where A A is denote, ये जो होता है यानी कि ये इसकी क्या फर्स्ट पोजीशन को बताता है, भाई ये फर्स्ट पोजीशन है, ये सेकंड पोजीशन है। यदि आप इसमें इस पेयर में जाओगे तो ये वन है, टू एंड थ्री पोजीशन है, ठीक है। तो ये इसको क्या करता है, denote is denote first, first component, first component बोल सकते हो, फर्स्ट मेंबर बोल सकते हो, ठीक है, फर्स्ट मेंबर। एंड जो अपने पास बी होगा, बी को क्या बोल सकते हैं, बी होगा अपने पास, देखिएगा कि वो आएगा अपना सेकंड कंपोनेंट, ठीक है जी, यानी सेकंड कंपोनेंट हम उसको बोलते हैं। अब क्या करते हैं, यदि हम इनकी जो पोजीशंस है फर्स्ट एंड सेकंड की, यदि वो हम चेंज करते हैं तो अपने पास जो ऑर्डर्ड पेयर आता है वो भी क्या आता है, चेंज हो जाता है, ठीक है। तो if we change the change the position of position of components, then ordered pair then ordered pair also change, also change. जैसे कैसे भाई देखेंगे तो यहाँ से देखिएगा कि आप जैसे हमारे पास कोई भी ऑर्डर्ड पेयर आए, जैसे कि ये देख लीजिएगा कि अपने पास था ए और बी, यदि हम इसकी पोजीशन चेंज करते हैं, ये अपने पास बी कोमा ए आता है जो कि इक्वल नहीं होता है, ये बात ये कहना चाह रहा है, ठीक है। If we change the position of component then the order is also change, यानी कि ऑर्डर्ड पेयर है वो भी चेंज हो जाता है, जो पहले था वो नहीं रहेगा यहाँ पे, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या कि हमारे पास जैसे कि ऑर्डर्ड पेयर है, ऑर्डर्ड पेयर को हम ए बी सी इस तरीके से डिनोट करते हैं। और जब भी हम देखिएगा तीर लगाते हैं कैसे हैं किसी भी सेट, यानी कि कोई भी नंबर है अपने पास, यानी कि नंबर्स होंगे किसी भी सेट के अंदर, ठीक है। अब वहाँ से हम तीर लगाना स्टार्ट करते हैं तो वो अपने पास इस तरीके की फॉर्म में आते हैं। अब ये इस प्रकार के एलिमेंटों को यदि हम देखिएगा, जब हम Cartesian Product की Definition देखते हैं तो इसमें क्या होता है, जिस प्रकार के ये ए बी ये एलिमेंट होते हैं ना, इनको हम क्या करते हैं करली ब्रैकेट में डिनोट करते हैं इस प्रकार से। तो ये अपने पास क्या हो जाता है, का, अपना Cartesian Product में चेंज हो जाता है। बस इतना ही काम करते हैं, सेट में रिप्रेजेंट कर देते हैं इसको, यानी कि वो भी सेट बिल्डर फॉर्म और क्या रोस्टर फॉर्म किसी में भी जैसे हम रिप्रेजेंट करेंगे वो अपने पास क्या आ जाएगा भाई, वहीं से अपने पास Cartesian Product आ जाएगा, ठीक है। अब तो अभी भी थोड़ा सा बेसिक और बाकी है इसके अंदर, वो हम देखने वाले हैं भाई क्या है इसका एंडिंग पॉइंट है, वो क्या है कि जो भी अपने पास दो ऑर्डर्ड पेयर हैं वो इक्वलिटी क्या करते हैं, यानी कि उनमें इक्वलिटी की क्या कंडीशन है, वो हम इक्वल कब बोलते हैं उनको देखेंगे भाई, देखने वाले हैं, देखिएगा तो कि इक्वलिटी टू ऑर्डर्ड पेयर, ठीक है। तो हमारे पास देखिएगा कि क्या है कि अपने पास देखिएगा कि ए और बी है और ये क्या होगा सी और डी है, तो ये क्या होंगे इक्वल होंगे इफ, इफ एंड ओनली कब, जब हमारे पास देखिएगा कि ए इक्वल टू सी है एंड क्या होगा और क्या होगा भाई अपने पास बी इक्वल टू डी होगा, यानी कि इसके जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हैं यदि जो अंदर बैठे हुए जो कंपोनेंट्स हैं यानी मेंबर्स हैं यदि वो इक्वल होंगे तो ही अपने पास जो कंपो जो अपने पास जो इक्वलिटी ऑफ ऑर्डर्ड पेयर आएगा वो इक्वल होगा। इसी प्रकार यदि आप थ्री यानी कि ट्रिपलेट्स में देखना चाहोगे तो थ्री थ्री एलिमेंट लेंगे, तीनों के ऊपर क्या आएगा ए जो भी है, यदि एक दूसरा और देख लीजिएगा four A B C equal to किसके इक्वल होगा भाई, ऑर्डर्ड पेयर है भाई, तो ये किसके मान लीजिएगा कि ई एफ जी हैं, तो ये कब होंगे जब इनके क्रॉसपॉन्डिंग ये कंपोनेंट्स है वो इक्वल होंगे, ठीक है, ये बराबर होते हैं, ये क्या हो जाएगा अपना इक्वल ऑर्डर्ड पेयर हो जाएगा और क्या ही होगा, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर होगी आई होप आपको बातें। तो चलिए एक एग्जांपल हम सोल्व करते हैं बेसिक सा एक इसी पे, तो वो क्या होगा देखते हैं भाई। तो अपने पास देखिएगा कि क्या बोलते हैं हम कि भाई एक ऑर्डर्ड पेयर कैसा है, देखिएगा कि x प्लस का y और एक क्या है x माइनस का y और जो इक्वल है किसके वन और टू के। तो find the find the value of x and y, अपने को x और y की क्या है वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो क्या ही करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ से x प्लस का y इक्वल टू क्या आएगा भाई वन आएगा और इक्वल करेंगे भाई, रुकिएगा पहले हमें इसको अच्छी तरीके से करना है सिस्टमेटिक ढंग से। देखिएगा कि क्या सॉल्यूशन, By equality condition in equality condition in ordered pair, ठीक है। तो इससे क्या होगा भाई, यहाँ पे x प्लस का y और x माइनस का y इक्वल टू वन कॉमा टू आएगा, और यहाँ से x प्लस का y इसको इक्वल वन करेंगे और यहाँ से क्या आएगा x माइनस का y इक्वल टू टू, यानी क्रॉसपॉन्डिंग एलिमेंट्स यहाँ की सेकंड पोजीशन, इसकी सेकंड पोजीशन, इसकी फर्स्ट पोजीशन, इसकी फर्स्ट पोजीशन के इक्वल होंगी। ये बात आपको ध्यान में आनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ से इन दोनों इक्वेशन को तो आप सोल्व कर ही सकते हो भाई। यहाँ पे x माइनस का y इक्वल टू टू है, इनको जोड़ो तो जोड़ोगे तो देखिएगा कि यहाँ पे आएगा two x equal to three, तो यहाँ से x equal to three by two, यानी कि ये आया यहाँ पे। तो यहाँ से देखिए एक x की वैल्यू तो ये आई, ठीक है, इनको सोल्व करने पे यहाँ से x की वैल्यू क्या आई थ्री बाई टू, और दूसरी क्या आएगी, यहाँ पे एक इक्वेशन थी, इसको वन इक्वेशन और इसको सेकंड, वही है x की वैल्यू पुट करा दो किसी भी इक्वेशन में, तो put the value of x equal to three by two in equation first, तो यहाँ से क्या आती है x प्लस का y इक्वल टू कितना है भाई वन, तो यहाँ से कितना हो गया थ्री बाई टू प्लस का one, y equal to one minus का थ्री बाई टू, इधर आ गया वन बाई टू ये। तो इस प्रकार से हमें क्या है ये क्वेश्चन सोल्व करने पड़ते हैं, बस इतना ही है।